नमस्कार दोस्तों, ये जो आप ऐड देख रहे हो यहाँ पर एक aunty दिखाई गई है जिनका नाम है vigil aunty. Vigil aunty का मतलब होता है सावधान aunty. सावधान aunty जो सावधान रहती हैं। वेयर it all begin कुछ लिखा हुआ है यहाँ पे, मतलब शुरू हुआ, क्या शुरू हुआ पता नहीं, बट ये जो ऐड बनाया है HDFC Bank ने बनाया है और वो ये कहना चाहते हैं कि भाई आप सावधान रहिए, बहुत सारे फ्रॉड रहते हैं, फ्रॉड होते हैं ऑनलाइन की दुनिया में। बहुत बढ़िया बात है, HDFC ने इसके बारे में जागरूकता फैलाई है। बट ये जो बदतमीज़ी की है ना HDFC Bank ने, ये मतलब बिल्कुल बर्दाश्त नहीं की जा सकती, ना की जानी चाहिए। और आप देख रहे हैं इस ऐड में जो सबसे बड़ी गलती है वो ये है कि एक भारतीय महिला को दिखाया गया है और भारतीय महिला के माथे पर जो bindi है, जो कि बहुत ही पवित्र स्थान है जहाँ पर हम tilak लगाते हैं, जो हमारी धार्मिक आस्था का केंद्र है, जहाँ पर bindi भी बहुत ज़्यादा सम्मान का सूचक है, tilak भी बहुत ज़्यादा धार्मिक आस्था का और सम्मान का सूचक है। ऐसी जगह पर इस NO sign को बनाकर हिंदू भावनाओं के साथ छेड़खानी करने की हद कर दी है, मतलब बदतमीजी की है, जो कि मतलब इसका कोई सेंस नहीं बनता, कोई लॉजिक नहीं बनता है। आप सही बात फैला रहे हैं तो ये मजाक करने की क्या आवश्यकता थी। तो बहुत ही घटिया हरकत जो है HDFC Bank ने यहाँ पर की है। इसका तुरंत सभी लोग विरोध करें, ट्विटर पर विरोध करें, व्हाट्सएप पर करें, फेसबुक पर करें, जहाँ कर सकते हैं वहाँ विरोध करें। और HDFC को एक कड़ा सबक सिखाना चाहिए कि ये क्या बदतमीजी की बात इन्होंने की है, इस तरीके का ये जो घटिया हरकत की है, bindi के स्थान पर ये जो NO का साइन जो बनाया है ये बिल्कुल गलत है। बहुत ज़्यादा बदतमीजी की बात HDFC Bank ने की है, नहीं करनी चाहिए थी। और ये महान गलती इतनी बड़ी बैंक ने कैसे कर दी, ये हमारी समझ के बाहर है। और दोषी तो बैंक को ही माना जाएगा, उस मार्केटिंग मैनेजर को ही माना जाएगा जिसने डिज़ाइन किया, और ग्राफिक डिज़ाइनर को भी माना जाएगा, उल्लू का पट्टा टाइप का। और जिस अखबार ने पब्लिश कर दिया उस अखबार को भी थोड़ा सा कॉमन सेंस रखना चाहिए कि भाई क्या है, कैसे है, ऐसा नहीं करना चाहिए, राइट। तो बहुत सारे लोग दोषी हैं, मतलब ऐसा लगता है कि मतलब हिंदू धर्म सबको स्वीकार कर लेता है, सबको सहन कर लेता है, कोई भी कुछ भी छाप देता है उसके बारे में उठा के, ऐसे थोड़ी होता है यार। हम सारे धर्मों का सम्मान करते हैं, सभी सब बराबर है। वैसे भी धर्म एक व्यक्तिगत चीज़ है, अपना मेरा धर्म अलग है, मैं हिंदू हूँ, दूसरा हिंदू है उसका धर्म अलग हो सकता है, सबके अलग अलग धर्म हैं यहाँ पर, पूरी दुनिया अलग है। बट किसी की धार्मिक आस्था को आप चोट नहीं पहुँचा सकते, ये बहुत गलत है। इससे बिल्कुल अव्यवस्था, अराजकता फैल जाती है, राइट। तो फटाफट से इस वीडियो को शेयर कर दें, या अपना कोई और तरीका है आपका विरोध करने का तो विरोध जरूर कीजिए। मुझे ये चीज़ बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगी है और मैं अपना इस वीडियो के माध्यम से विरोध दर्ज कर रहा हूँ। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।